क्यों ननद जी, अब भी घर के कामकाज में इंटरेस्ट नहीं लेना क्या? क्यों, अब क्या हुआ भाभी? हुआ क्या, कुछ दिन बाद तुम्हारी शादी है। शादी के बाद ससुराल चली जाओगी तो क्या वहां कोई काम नहीं करोगी? बिल्कुल नहीं करूंगी भाभी, क्योंकि गोविंद मुझे काम करने ही नहीं देगा। कह रहा था कि तुम बस मेरे आसपास ही घूमना, घर के काम तो माँ और भाभी कर लेंगी। इस भूल में कभी मत रहना ननद जी, क्योंकि शादी के पहले तो तुम्हारे भाई भी यही कहते थे। अब तुम ही देख लो, मुझे सुबह से शाम तक काम से फुर्सत मिलती है क्या?
राधिका की एक ही लाडली ननद थी, सुजाता। कुछ दिनों बाद सुजाता की शादी होने वाली थी। सब बहुत खुश थे, मगर राधिका मन ही मन कुछ परेशान सी रहती थी। उसकी परेशानी को देख एक दिन उसकी सास सावित्री कहती हैं,
बहू, एक बात पूछती हूँ, बताओ तो तुम हमेशा उदास उदास ही क्यों रहती हो? मायके में कोई परेशानी है क्या?
अरे नहीं माँ जी, उधर तो कोई परेशानी नहीं है, मुझे तो बस अपनी ननद की चिंता रहती है।
जरा मैं भी तो जानूं आखिर तुम्हें सुजाता की चिंता क्यों रहती है?
वो आ, बात यह है माँ जी, आप लोगों ने उसके पढ़ाने लिखाने पर तो पूरा जोर दिया है, मगर उसे घर के कामकाज और जिम्मेदारियां निभाना बिल्कुल नहीं सिखाया।
तो क्या हुआ, कोई पहाड़ थोड़ी ना टूट पड़ा, ससुराल जाकर सीख लेगी। वैसे भी तुझे मेरी बेटी की चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, उसकी चिंता के लिए हम बैठे हैं।
कुछ दिन ऐसे ही बीत जाते हैं और सुजाता और गोविंद की शादी हो जाती है। विदाई का समय आता है तो राधिका सुजाता को गले लगाते हुए कहती है, सुजाता, तुम्हारे बिना घर तो खाली खाली हो जाएगा, मगर क्या करें, हर लड़की को मायका छोड़कर ससुराल तो जाना ही पड़ता है। एक बात कहूँ, घर के काम काज और जिम्मेदारियों में सीरियस होकर हाथ बटाना। राधिका अपनी ननद को यह समझा ही रही होती है कि तभी सावित्री आ जाती है और कहती है,
बहू, मेरी बेटी को ये क्या पट्टी पढ़ा रही हो? भला अभी इसकी उम्र घर की जिम्मेदारियों को निभाने की हुई भी है? सुन बेटी, इसकी बातों पर ध्यान मत देना। ससुराल में कोई भी परेशानी हो तो मुझे फोन कर लेना, मैं देख लूंगी।
ठीक है माँ, मैं तुम्हारी बात हमेशा याद रखूंगी। सारा परिवार खुशी खुशी सुजाता की विदाई करता है और सुजाता अपने ससुराल चली जाती है। समय बीतने लगता है और सुजाता के बिना घर खाली खाली हो जाता है। सावित्री तो हमेशा ही बेटी को याद करती रहती है।
बेटी के बिना तो घर खाली खाली लगता है। पता नहीं बेटी का ससुराल में मन लगा भी है या नहीं। निर्मोही फोन भी तो नहीं करती।
अरे क्यों चिंता करती हो? बेटी ससुराल में मौज में रह रही है। अगर कोई परेशानी होती तो क्या फोन नहीं करती?
हाँ, बस यही सोच कर तो मन को तसल्ली दे लेती हूँ। कुछ समय बीत जाता है और एक दिन राधिका के फोन की घंटी बजती है।
हेलो, कौन? भाभी, मैं सुजाता बोल रही हूँ। सुजाता, तुम कहो, कैसी हो मेरी प्यारी ननद? भाभी, ये सब मैं बाद में बताऊंगी, पहले फोन माँ को दो, मुझे उनसे कुछ जरूरी बात करनी है।
सुजाता के ये कहने पर राधिका फोन अपनी सास को दे देती है। सावित्री सुजाता का नाम सुनते ही खुशी के मारे पागल सी हो उठती है और पूछती है,
मेरी सुजाता, मेरी लाडली बेटी, अरे कैसी है तू? मैं बिल्कुल ठीक नहीं हूँ माँ। मेरी सास और जेठानी मुझे सारा दिन काम लगाए रखती हैं। सबके लिए खाना मैं ही बनाती हूँ। क्यों, क्या गोविंद उनको कुछ नहीं कहता? नहीं माँ, वो भी उल्टे मुझे ही समझाता है। कहता है बहू का काम तो घर संभालना ही होता है। और तेरा ससुर, वो भी कुछ कहता है क्या? उसकी तो पूछो ही मत। कहते हैं माँ बाप ने बस दो अक्षर पढ़ने ही सिखाए हैं, घर गृहस्थी का पाठ तो पढ़ाया ही नहीं। उनकी ऐसी मजाल कि मेरी बेटी को ऐसे परेशान करे। तू अभी गोविंद से कह तुझे यहाँ छोड़ जाए, मैं एक एक को देख लूंगी। हाँ।
सुजाता को ऐसी गलत सीख देते देखकर राधिका को बहुत बुरा लगता है और वह अपनी सास को समझाने की कोशिश करती है।
माँ जी, आप सुजाता से यह क्या कह रही हैं? इस तरह तो उसकी गृहस्थी में दरार पड़ सकती है माँ जी।
अरे तू चुप कर बहू, जो होगा हम देख लेंगे, तुझे बीच में बोलने की कोई जरूरत नहीं है। सावित्री के यह कहने पर राधिका चुप हो जाती है और उसी शाम गोविंद सुजाता को उनके घर छोड़ आता है। सुजाता को उसके मायके छोड़ने के बाद गोविंद और उसका परिवार तो जैसे सुजाता को भूल ही जाते हैं, कोई फोन तक नहीं करता।
कितने घमंडी लोग हैं, लड़की को यहाँ छोड़कर पता भी नहीं लेते।
लगता है उन्हें इसकी जरूरत ही नहीं है। हम गलत लोगों में फंस गए हैं सावित्री।
मैं तो कहती हूँ ऐसे लोगों से रिश्ता ही तोड़ देते हैं, बेटी को कहीं और ब्याह देंगे।
उनकी बातें सुनकर राधिका को बहुत दुख होता है और वह अपने पति विक्रम से कहती है,
सुनो, सुजाता के ससुराल वालों में कोई कमी नहीं है, कमी हमारी सुजाता में है।
तुम ये क्या कह रही हो?
मैं ठीक कह रही हूँ, हमने उसे गृहस्थी की सीख ही नहीं दी, इसीलिए यह सब हो रहा है। सोचो, अगर उसकी तरह मैं भी अपनी जिम्मेदारियों और घर गृहस्थी को बोझ या परेशानी समझने लगूं तो तुम्हें कैसा लगेगा?
लगेगा कैसे?
मैं तुम्हें तुम्हारे मायके नहीं छोड़ाऊंगा क्या?
बस यही सुजाता के साथ हो रहा है। अगर वह इस बात को समझ जाए तो कोई झगड़ा ही ना हो, पर माँ जी उसे ये समझने दें तभी ना। विक्रम को राधिका की बात में वजन दिखता है और वह समझ जाता है कि लड़की को शिक्षा के साथ-साथ घर गृहस्थी का ज्ञान होना भी जरूरी है, घर परिवार की जिम्मेदारियों को निभाना भी जरूरी है। बस यह बात समझ में आते ही विक्रम राधिका को साथ लेकर सुजाता के ससुराल जाता है और उन्हें अपनी कमी बताते हुए माफी मांगता है।
हम जो शिक्षा देने में चूक कर गए उसे आप दे पाएंगे तो बड़ा एहसान होगा।
हमारी सुजाता बहुत अच्छी है, बस कुछ ही दिनों में सब सीख जाएगी।
पर यह तभी हो सकता है जब आप उसे उल्टी पट्टी पढ़ाना बंद करें। हमारी तरफ से बेफिक्र रहिए, फिर तो कोई समस्या ही नहीं रहेगी। हम अपनी बहू को बेटी की तरह सब संस्कार सिखा देंगे बेटा।
यह कहकर विक्रम और राधिका अपने घर आ जाते हैं और फिर कुछ दिन बाद सुजाता को समझा बुझा कर उसके ससुराल भेज देते हैं। ससुराल वाले उसे प्यार से धीरे-धीरे सब संस्कार देते हैं और जल्दी ही सुजाता घर गृहस्थी की सब जिम्मेदारियां निभाना सीख जाती है। सीमा की तीन बेटियां थीं, टीना, मीना और नीना। सीमा की माता दुर्गा में गहरी आस्था थी और वह माँ की नियमित रूप से पूजा अर्चना किया करती थी।
माँ, दुर्गा माता की पूजा करने से क्या होता है?
पूजा पाठ और भक्ति से माता खुश होती हैं और अपने भक्तों की रक्षा करती हैं।
फिर तो दुर्गा माता हमारी भी रक्षा करेंगी, करेंगी ना माँ?
हाँ बेटी, जरूर करेगी। सीमा के पति का देहांत हो चुका था। बेचारी गरीबी की हालत में किसी तरह मेहनत मजदूरी करके अपनी बेटियों का पेट पाल रही थी, मगर भगवान को यह भी अखर गया। एक दिन सीमा नदी पर पानी लेने जाती है तो न जाने कैसे अचानक उसका पैर फिसलता है और सीमा सीधे नदी में जा गिरती है। माँ को नदी में डूबते देख टीना, मीना और नीना चीख उठती हैं। टीना चिल्लाती है,
माँ, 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 मैं आती हूँ तुम्हें बचाने।
नहीं नहीं, तुम नदी में मत कूदना बेटी टीना, मीना, नीना, तुम सब अपना ख्याल रखना बेटी।
माँ, माँ, किसी तरह बाहर निकल आओ माँ, हम तुम्हारे बिना नहीं रह सकती।
तीनों बहनें चीखती चिल्लाती रहती हैं और उनकी चीख सुनकर कुछ लोग मदद के लिए भी आते हैं, मगर उनके आने से पहले ही सीमा आंखों से ओझल हो चुकी होती है।
हमारी माँ तो नदी में डूबकर मर गई, कहीं दिखाई भी नहीं दे रही।
अब कुछ नहीं हो सकता। पानी का बहाव बहुत तेज है। लगता है कहीं दूर बहा ले गया।
जो होना था हो गया, शायद तुम्हारे फूटे नसीब में माँ का साथ भी नहीं लिखा था। अब रोने से क्या होगा बेटी, अपने घर जाओ। लोगों के समझाने बुझाने पर तीनों बहनें रोती हुई घर आती हैं और खाली घर देखकर फिर से फपक फपक कर रोने लगती हैं।
दीदी, माँ तो कहती थी कि दुर्गा माता हमारी रक्षा करेंगी, फिर फिर उन्होंने हमारी माँ की रक्षा क्यों नहीं की?
अब मैं क्या बताऊं मीना, हो सकता है दुर्गा माता हमसे नाराज हो। रात होते होते टीना, मीना और नीना तीनों बहनें रोते रोते बिना कुछ खाए पिए ही सो जाती हैं और फिर अचानक एक और अनहोनी हो जाती है। न जाने कहाँ से एक आतिशबाजी आकर झोपड़ी की छत पर गिरती है और देखते ही देखते झोपड़ी में आग लग जाती है। टीना घबरा कर कहती है,
ए, आग! अरे मीना और नीना, जल्दी से उठो, हमारे घर में आग लग गई है।
टीना, मीना और नीना जल्दी जल्दी उठकर अपनी जान बचाने के लिए बाहर भागती हैं, मगर तभी टीना की नजर दुर्गा माता की मूर्ति पर पड़ जाती है। वह दुर्गा की मूर्ति उठाने के लिए रुक जाती है।
तुम बाहर भागो, मैं दुर्गा की मूर्ति उठाकर लाती हूँ। दीदी, आग बहुत जोरों से फैल रही है, यहाँ रुकना ठीक नहीं है। मुझे कुछ नहीं होगा, तुम जल्दी से निकलो, मैं मूर्ति उठाकर अभी आई।
यह कहकर टीना माता दुर्गा की मूर्ति उठाने के लिए बढ़ती है। वह मूर्ति तो उठा लेती है, मगर मूर्ति उठाते वक्त उसका हाथ आग में झुलस जाता है।
तुझे मना किया था ना, देखो तो कितना हाथ जल गया है। पर दुर्गा माता की मूर्ति तो जलने से बच गई ना। दीदी, हमारा घर तो जल गया, अब हम कहाँ रहेंगे? निखिल मामा के पास चलते हैं, मामा तो हमें अपने घर रख ही लेंगे।
माँ बाप छिन गए, सिर एक छत बची थी, वह आग में जलकर भस्म हो गई। बेचारी बिन माँ की बेटियां मजबूर होकर अपने निखिल मामा के घर पनाह लेने की कोशिश करती हैं।
मगर वहां उन्हें दुत्कार और ठोकरें ही मिलती हैं।
अरे बाप मर गया, माँ मर गई और घर जल गया। अब शकुनी हो तुम तीनों बहनें, अब मामा के घर पर शाप बनने चली आई।
लड़के होते तो रख भी लेते, बड़े होकर दो पैसे कमाकर तो लाते, पर इनको रखकर क्या करें, बड़ी होने पर इनकी शादियां और करनी पड़ेंगी।
मैं तो कहता हूं तुम तीनों भी जाकर उसी नदी में डूब मरो जिसमें तुम्हारी माँ डूबकर मर गई थी।
यह कहकर कंस मामा अपनी तीनों भांजियों को घर से निकाल देता है। तीनों बहनें मामा के घर से निकल एक तरफ चलती जाती हैं और चलते चलते एक जंगल में पहुंच जाती हैं।
दीदी, ये तो जंगल है, मुझे तो मुझे तो डर लग रहा है। तुम घबराओ नहीं, मैं हूं ना। गांव से तो यह जंगल ही अच्छा है, यहाँ किसी की दुत्कार और गालियां तो ना सहनी पड़ेंगी।
जंगल बड़ा सुनसान और खतरनाक था। जंगल में एक आदमखोर शेर भी रहता था। शेर को जैसे ही आदमी की बू आती है, वह अंगड़ाई लेते हुए शिकार के लिए तैयार हो जाता है। शेर टीना, मीना और नीना की तरफ चला आता है और झाड़ियों की आड़ में छिपकर घात लगाने की ताक में बैठ जाता है। फिर जैसे ही मौका मिलता है, शेर नीना पर झपट पड़ता है और नीना को उठाकर भाग लेता है।
दीदी, दीदी, मुझे बचाओ दीदी। नीना, नीना, ये क्या हो गया नीना? दीदी, नीना भी मारी गई, अगला नंबर हमारा है। मीना, जो होगा देखा जाएगा, तुम घबराओ मत, चलो चलो यहाँ से आगे निकल लेते हैं।
यह कहकर टीना और मीना वहां से आगे निकल जाती हैं और कुछ दूर उन्हें एक झोपड़ी दिखाई देती है।
अरे झोपड़ी, अ, अगर झोपड़ी है तो जरूर कोई आदमी भी होगा। दीदी चलो चलो चलकर देखते हैं।
टीना और मीना झोपड़ी में जाकर देखती हैं तो वहां कोई आदमी नहीं मिलता। वे आवाजें भी देती हैं पर कोई नहीं सुनता। खाली झोपड़ी देखकर टीना कहती है,
झोपड़ी तो अच्छी है, इसका दरवाजा भी मजबूत है, लगता है किसी ने जंगली जानवरों से बचने के लिए ही बनाया होगा। दीदी, इसमें तो वह आदमखोर शेर भी न घुस पाएगा। हाँ, पर हमें सावधान रहना होगा।
टीना उस झोपड़ी में माता दुर्गा की मूर्ति रखकर पूजा का स्थान बना लेती है और फिर दोनों बहनों को जोरों की भूख लगाती है।
दीदी, मुझे तो बहुत भूख लगी है। भूख तो मुझे भी लगी है मीना,
मीना यह कह ही रही होती है कि तभी बाहर से एक बुढ़िया झोपड़ी का दरवाजा खटखटाती है और कहती है,
अरे मेरी झोपड़ी में कौन घुस बैठा, दरवाजा तो खोलो।
बुढ़िया की आवाज सुनकर तो जैसे टीना और मीना में तो नए प्राण लौट आते हैं।
दीदी, किसी बुढ़िया की आवाज है। यह तो माता दुर्गा की कृपा है मीना, इस भयानक जंगल में कोई तो आदमी मिला। चल जल्दी से दरवाजा खोल।
मीना दरवाजा खोलती है तो एक बुढ़िया पानी की एक मटकी और खाना लेकर अंदर आती है। बुढ़िया टीना और मीना को हैरत से देखते हुए कहती है,
बेटी तुम कौन हो और इस भयानक जंगल में कैसे आई?
हम बिन माँ की दुखियारी बेटियां हैं दादी, किस्मत ने हम बहनों पर बड़े जुल्म ढाए हैं। यह कहते कहते टीना रोने लगती है और उसके साथ साथ मीना भी रोने लगती है। दोनों बहनें बुढ़िया को अपनी दुख भरी कहानी सुनाती हैं। उनकी कहानी सुनकर बुढ़िया उन्हें शांत करते हुए कहती है,
रो मत बेटी, तुम दोनों इस झोपड़ी में रह सकती हो। मैं तो सुबह जाती हूँ और शाम लौटती हूँ। भूखी प्यासी लग रही हो, लो खाना खा लो और पानी पी लो।
दादी, यह खाना तो आप अपने लिए लाई होंगी ना?
हाँ, पर इसे हम तीनों भी तो खा सकती हैं।
उस दिन से टीना और मीना उस बुढ़िया के साथ झोपड़ी में रहने लगती हैं। बुढ़िया सुबह घर से जाती और शाम को लौट आती। वह जाने से पहले टीना और मीना के लिए खाना और पानी रख कर जाती। एक दिन मीना खाना खाकर उठती है, उसे वही शेर झोपड़ी के आसपास घूमता दिखाई देता है। शेर को देखकर वह बहुत घबरा जाती है और कहती है,
दीदी, यह शेर तो अभी भी हमारे पीछे पड़ा है। तुम झोपड़ी का दरवाजा अच्छे से बंद करके रखो। जब तक हम झोपड़ी से बाहर न जाएंगे यह हमारा कुछ न कर पाएगा।
इस तरह टीना और मीना को शेर का डर अभी भी सताता रहता है और वे अपना ज्यादातर समय झोपड़ी के अंदर ही रहकर बिताती। झोपड़ी से बहुत कम ही बाहर आती और आती भी तो संभल कर रहती। इधर आदमखोर शेर भी उनको अपना शिकार बनाने के लिए ताक में रहता। कुछ दिन बाद शेर को जैसे ही मौका मिलता है वह उनके सामने आ खड़ा होता है। शेर को सामने देख मीना की तो जैसे जान ही निकल जाती है और वो कहती है,
आज तो यह नीना की तरह हमें भी मारकर खा जाएगा। तू डर मत मीना, माँ दुर्गा का नाम ले। हे दुर्गा माता, इस शेर से हमारी रक्षा कर।
फिर जैसे ही टीना दुर्गा माता से यह प्रार्थना करती है, वह बुढ़िया वहां आ जाती है और कहती है,
तुम डरो मत बेटी, यह शेर तुम्हें कुछ नहीं करेगा। क्यों रे निर्दयी, तू आदमी का शिकार क्यों करता है? भूखा है तो जंगल में जाकर किसी जानवर का शिकार कर।
मगर वह शेर बुढ़िया की बात नहीं सुनता। वह झट से मीना पर झपटने की कोशिश करता है, मगर इससे पहले कि वह मीना तक पहुंचता, बुढ़िया एकाएक मां दुर्गा बन जाती है और दुष्ट शेर को भस्म कर देती है और कहती है,
दुष्ट पापी, मेरे समझाने पर भी नहीं माना, तेरे लिए यही सही दंड है।
मीना और टीना मां दुर्गा के साक्षात दर्शन पाकर गदगद हो जाती हैं। मां दुर्गा उनसे कहती हैं,
टीना, मीना, तुम्हारी माँ और बहन मरी नहीं है, तुम्हारी तरह मैंने उनकी भी रक्षा की है।
यह कहकर मां दुर्गा सीमा और नीना को उनसे मिलाती हैं और उन्हें अपना आशीर्वाद देकर अंतर्ध्यान हो जाती हैं। मां की कृपा से सीमा को नया घर और खेत भी मिल जाते हैं। फिर वह सुख से अपनी बेटियों के साथ रहने लगती है।